हेलो वीवर्स, वेलकम टू टेस्टी बाइट बाइट प्रीती, आज की हमारी रेसिपी है शाही मश्रूम मसाला, जो की एक रिच टेस्टी टोमैटो बेस्ट ग्रेवी है, तो सबसे पहले ही कटोरी में पानी ले लेंगे, अब हम इसमें डालेंगे जीरा पॉडर, कॉरियंड आश्यू पेस्ट है, वो बहुत ही क्रीमी बन करके तयार होता है, आएए बढ़ते हैं रेसिपी के तरफ, तो सबसे पहले आप कड़ाई को थोड़ा गरम कर लीजिए और उसमें डालेंगे घी और बटर, फिर हम धुले हुए कटे मश्रूम डालकर इसे सौते कर लेंगे हा अब इसे निकाल कर एक बरतन में रख लेते हैं, उसी कड़ाई में घी डालकर के गरम कर लेंगे, घी गरम होने पर हम डालेंगे जीरा, जब वो स्प्लटर करने लगे फिर हम डालेंगे तेज पत्ता और साथ ही साथ डालेंगे जिंजर गालिक पेस्ट, इन्हें अच्छी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, उनियन को इस स्टेज में आने तक इसे भूनियेगा, जब ये इस स्टेज में आ जाए, फिर हम इसमें डालेंगे जो हमने मसाला रेडी करके रखा था वो, अब इसे भी आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे, अब प्यास और मसाला अच के बाद हम इसे ढखकन खोलेंगे और वापस से अपना टोमैटो प्यूरी चला लेंगे अच्छी तरह से मिक्स होने के बाद वापस इसे ढखकर और दो-तिन मिनट पकाएंगे जब तक कि हमारी टोमैटो ग्रेवी इस स्टेज में न पहुँच जाए इसमें एड करेंगी कैश कर दो-तिन मिनट तक पका लें अब बारी आती है इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्स करने की ताकि यह नीचे चिपके न अभी इस मिक्षर को भी हमें अच्छी तरह से बॉयल कर लेना है अब अच्छी तरह से बॉयल हो जाए तब हम इसमें डालेंगे क्रीम और उस इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और ढखकर दो-तिन मिनट तक इसे और पका लेंगे हमारी रेसिपी बन करके अलमुस्स तयार हो गई है बस दो चीज डालनी बाकी है वो है फ्रेश कटे हुए धनिया और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम शाही गरम मसाला इन सब क अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे और दो-तिन मिनट तक और पकनी दीजे और हमारी रेसिपी तयार है अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं यह स्वादिश्ट मलाईदार ग्रेवी रेसिपी को आप चपाती राइस या नान के साथ सर्व कर सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं और यह डिनर पार्टी के लिए तो बेस्ट रेसिपी है तो मेरी स्टैनल में अगर आप नए हैं तो मेरी स्टैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और न्यू न्यू रेसिपीस और हाँ शेयर एंड लाइक करना मत भूलिए थैंक यू सो मच पर वाचिंग